नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में आप जानेंगे कि सरकारी अस्पतालों में बाबू की नौकरी के लिए कौन सी परीक्षा देनी पड़ती है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि GOVERNMENT JOB से रिलेटेड गाइडेंस आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे। दोस्तों, एक बार मैंने एम्स ऋषिकेश पर वीडियो बनाकर आप लोगों को बताया था कि एम्स में जो क्लेरिकल कैडर की जो भर्ती होती है वो एम्स उसके एग्ज़ाम खुद कराता है। उसी प्रकार सेंट्रल गवर्नमेंट के और भी बहुत सारे हॉस्पिटल हैं पूरे देश में, जैसे कि दिल्ली के अंदर राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आता है। तो दोस्तों, इसमें जो बाबू कैडर है यानी कि जो क्लर्क हैं, उनकी भर्ती कैसे होती है? उनकी भर्ती होती है दोस्तों SSC 10+2 से। ये बहुत कम लोगों को ये बात पता होगी, अगर आपको भी ये बात नहीं लगी हो तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो दोस्तों, SSC 10+2 का जो एग्ज़ाम होता है, अभी इसके लिए आवेदन चल रहे हैं, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ, देखिए SSC का नोटिफिकेशन है और जो इसकी लास्ट डेट है वो है 15/12/2020। आप में से बहुत सारे अभ्यर्थियों ने इसके लिए आवेदन कर दिया होगा ऑलरेडी। तो दोस्तों, इसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं, बहुत सारे मिनिस्ट्रीज़ हैं, अलग-अलग पोस्ट हैं। तो बहुत ही एक तरीके से अगर आप अच्छे नंबर प्राप्त करते हैं तो आपके पास चॉइस रहेगी कि, कि आप किस डिपार्टमेंट में जाना चाहते हैं। और दोस्तों, इस बार पहली बार ऐसा किया गया है कि SSC में वैसे तो 1900 ग्रेड पे और 2400 ग्रेड पे की भर्ती आती थी, मगर इस बार 2800 ग्रेड पे की भी नौकरी SSC 10+2 में डाली गई है। तो ये आप लोगों के लिए अच्छी बात है, क्योंकि बहुत से अभ्यर्थी ऐसे होते हैं जो कि SSC CGL को क्रैक नहीं कर पाते हैं, और उसकी वजह यही होती है कि इंग्लिश और मैथ इतनी अच्छी ना होना, क्योंकि SSC 10+2 के अंदर सभी सब्जेक्ट को बराबर वेटेज दिया हुआ है, जबकि सीजीएल की बात करें तो सबको बराबर वेटेज नहीं है, मैथ और इंग्लिश वाले को ही फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों, यदि आप एज क्राइटेरिया के अंदर फॉल करते हैं तो आपको ये ज़रूर इसके लिए आवेदन करना चाहिए। मैं आपको बता देता हूं कि इसके अंदर कितनी एज चाहिए। दोस्तों, यदि आपकी एज 18 से 27 के बीच में है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और एस सी एस टी के लिए 5 साल का एज में रिलैक्सेशन है, ओ बी सी के लिए 3 साल का, और यदि आप दिव्यांग हैं तो 10 साल का। दोस्तों, इसका सिलेबस जो है नॉर्मल है, इंग्लिश है, जीके है, रीजनिंग और मैथ। मगर देखिए, सबको बराबर वेटेज है, तो इसमें देखिए ऐसा नहीं होगा कि जिन लोगों की मैथ बहुत अच्छी है उनका सिलेक्शन होगा। यदि आप हर सब्जेक्ट में एवरेज भी हैं, मान लीजिए आप जीके में अच्छा स्कोर कर लेते हैं, इंग्लिश में कर लेते हैं, मैथ में थोड़ा सा कम रह गया, कोई बात नहीं, रीजनिंग में अच्छा स्कोर कर लिया, तो ओवरऑल परफॉर्मेंस यदि आप इस एग्जाम में अच्छी कर देते हैं तो इसमें सिलेक्शन की जो संभावना है वो काफ़ी बढ़ जाती है, जबकि सीजीएल में ऐसा नहीं होता।
और इसके बाद जो है एक डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम होता है जिसमें कि लेटर और एस्से राइटिंग होता है, फिर आपकी टाइपिंग होती है। और मुझे पता है हमारे चैनल पर ऐसे बहुत से अभ्यर्थी हैं जिनकी टाइपिंग ऑलरेडी 40 से ऊपर जा चुकी है। वो तो इंतज़ार कर रहे हैं कि कोई ना कोई रिटन एग्ज़ाम निकले। कमेंट सेक्शन में बताइएगा दोस्तों कि आप में से कितने लोगों की टाइपिंग स्पीड 40 से ऊपर है। और एग्ज़ाम इसका जल्दी होगा तो इसके लिए आप तैयारी कर सकते हैं, आवेदन नहीं किया हो तो कर सकते हैं। और मैंने बताया कि अस्पताल जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के हॉस्पिटल हैं उनमें जो एलडीसी कैडर की जो भर्ती होती है, जो क्लर्क लेवल की जो भर्ती होती है, वो इसी एग्ज़ाम के थ्रू होती है। और यदि हम स्टेट गवर्नमेंट के जो एग्ज़ाम होते हैं दोस्तों, स्टेट गवर्नमेंट के जो हॉस्पिटल्स होते हैं, उसमें आपको पता है कि यूपी ट्रिपल एस सी जो जूनियर असिस्टेंट की भर्ती कराता है उसके थ्रू होती है। तो अभी जो आवेदन इस समय मांगे जा रहे हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए हैं, तो आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। SSC की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए और वहाँ से इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों, जितनी भी सरकारी नौकरी हैं जिनमें सामान्य ज्ञान का पोर्शन पूछा जा रहा है, उसके लिए हमने मॉक टेस्ट अपने ही चैनल पर लाइव क्लास के माध्यम से करवाए थे। बहुत सारे लोगों ने उस क्लास को अटेंड किया, बहुत से नहीं कर पाए। तो दोस्तों, उन सभी के पीडीएफ प्रीति मैडम ने तैयार कर दिए हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जानकारी मिल जाएगी। ये आपकी उन सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी होंगे जिनमें सामान्य ज्ञान पूछा जाता है। जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।